Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करता हूं सभी लोग अच्छे होंगे और जोर लगा के तैयारी कर रहे होंगे। बेटा पूरा जोर लगा देना। अब दो महीने ना ये नहीं सोचना कि हो रहा है नहीं हो रहा है, होगा नहीं होगा, ये सब नहीं सोचना, बस भागना है। दो महीने थकना नहीं है, रुकना नहीं है, बीमार नहीं होना है, ये सब चीजों का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। ओके, सो एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे Indian Freedom Struggle में से। लेक्चर नंबर 19 होगा ये। सारे के सारे लेक्चर्स देखने, और मैं बार-बार बोल रहा हूँ जितने लेक्चर डले हुए हैं इस प्लेलिस्ट के अंदर, जितने EPFO के लेक्चर डले हुए हैं सारे इंपॉर्टेंट है यार, ठीक है, सारे देखने हैं आपने। चलो, और ये एक Mock Test का लिंक डला हुआ है डिस्क्रिप्शन में वीडियो के लिंक के। पहला Mock Test डल चुका है, अभी और भी Mock Test डलने हैं, साथ के साथ देते रहो। अभी पहला डला हुआ है उसको दे लो, ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट Mock Test देते रहना साथ के साथ, तभी आइडिया लगेगा। बिल्कुल UPSC, EPFO, AOEO के पैटर्न के ऊपर है, ओके, बिल्कुल AOEO के पैटर्न के ऊपर है, तो इसको जरूर अटेम्प्ट करना है आपने। क्वेश्चन पे आ जाओ जी। पहला क्वेश्चन 1998 में आया था सिविल सर्विसेज के अंदर। The educated middle class in India, option A opposed the revolt of 1857, 1857 के रिवोल्ट के अगेंस्ट थे। ऑप्शन बी सपोर्ट किया था रिवोल्ट को। ऑप्शन सी न्यूट्रल रहे थे रिवोल्ट में। Option D fought against native rulers. Oppose मतलब कि 1857 का रिवोल्ट अगेंस्ट थे उसके, उसको सपोर्ट किया, न्यूट्रल रहे, ना सपोर्ट किया ना अगेंस्ट थे। एंड ऑप्शन डी है कि नेटिव रूलर्स से के अगेंस्ट इन्होंने फाइट किया। इस टाइप के क्वेश्चंस पेपर के अंदर पूछे जाते हैं। सो डेफिनेटली यहां पर आपका आंसर क्या होगा, और खुद से आंसर करने की कोशिश जरूर करनी है बेटा, है ना। तो यहां पर आपका आंसर होगा option C, neutral, they remained neutral to the revolt of 1857, ठीक है जी, they remained neutral to the revolt of 1857, ना अपोज किया ना सपोर्ट किया, न्यूट्रल थे। सो बेसिकली यहां पर, अ, जो रिवोल्ट हुआ ना उसको सारी क्लासेस ने सपोर्ट नहीं किया था, ये एक मेजर ड्रॉबैक था। जब हम ड्रॉबैक्स देखते हैं ना कि revolt of 1857 was not so successful, why, क्या उसके ड्रॉबैक्स थे उस रिवोल्ट के, तो उसमें से एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक था कि सारी क्लासेस ने उसको सपोर्ट नहीं किया। जैसे जो मनी लेंडर्स थे और मर्चेंट्स थे, जो म्यूटिनियर्स थे ना, जो रिवोल्ट कर रहे थे, म्यूटिनी, अ, कर रहे थे जो लोग, वो काफी ज्यादा बैडली ट्रीट कर रहे थे मनी लेंडर्स और मर्चेंट्स को, इनको लूटा जा रहा था। ओके, बिकॉज मनी लेंडर्स को एक मेजर रीजन कंसीडर किया जा रहा था for the bad condition of farmers. तो मनी लेंडर्स और merchants which were suffering from the mutineers, उन्होंने तो ब्रिटिशर्स को सपोर्ट किया कि भैया ब्रिटिशर्स को सपोर्ट करो ताकि ये जो म्यूटिनर्स हैं इनको खत्म किया जा सके। जो एजुकेटेड इंडियंस थे उन्होंने कहा यार ये रिवोल्ट बैकवर्ड लुकिंग है, ठीक है, ये रिवोल्ट जो है ना, क्योंकि रिवोल्ट के रीजंस हम कहीं पढ़ते हैं तो उसमें, अ, जैसे जो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म्स हुए, लोग उनसे ना खुश थे, ठीक है। कंजर्वेटिव एक तरीके से अप्रोच उन्हें लगी जो एजुकेटेड इंडियंस थे कि यार ये तो मॉडर्निटी को रोक रहा है। तो इन्होंने ब्रिटिशर्स को दो इस रिवोल्ट में सपोर्ट नहीं किया, लेकिन they were also not against the revolt, ठीक है। वो बिल्कुल शांत बैठे हुए थे, एजुकेटेड इंडियंस इस टाइम पर बिल्कुल शांत बैठे हुए थे। इंडियन जो राजा थे उन्होंने तो ब्रिटिशर्स को खुल के हेल्प करी इसके अंदर, ठीक है। उन्होंने रिवोल्ट को ज्वाइन तो क्या करना था, उन्होंने खुल के हेल्प की, ठीक है। Rulers who did not participate include Scindia of Gwalior, Holkar of Indore, ruler of Patiala, Sindh और सिख शिफ्टियंस जो थे, महाराजा ऑफ कश्मीर थे, इन्होंने रिवोल्ट में इंडियंस की तरफ से पार्टिसिपेट नहीं किया। एक्टिव हेल्प ब्रिटिशर्स को इन्होंने दी, ठीक है, दो जैसे फोर्स के स्टेशन के लिए and all those kind of helps. Next question दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर ऑलरेडी हाईलाइटेड है, चलो कोई बात नहीं। The first feature film talkie to be produced in India was 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था, एनसीईआरटी के अंदर कवर्ड है। Option B Alam Ara was the first feature film, okay, and first Indian sound film थी ये, इसके डायरेक्टर थे अर्देशिर ईरानी। इससे पहले जो फिल्म्स बनी थी, टॉकी की यहाँ पर बात हो रही है ना, टॉकी यानी कि बोलने वाले कैरेक्टर थे इसके अंदर, साइलेंट फिल्म नहीं थी, ओके। और इतनी ज्यादा ये फिल्म उस टाइम पर पॉपुलर हो गई थी कि पुलिस को बुलाना पड़ता था भीड़ को कंट्रोल करने के लिए। Third question, the governor general who followed a spirited forward policy towards Afghanistan was. Governor general सबने बहुत अच्छे से करने हैं भाई, गवर्नर जनरल में से सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। जितने गवर्नर जनरल वॉइसरॉय हैं उनको अच्छे से कवर अप करके जाना, डायरेक्टली क्वेश्चन पेपर में पूछता है। तो forward policy towards Afghanistan follow करने वाला कौन सा गवर्नर जनरल था? Option A Minto, B Dufferin, C Elgin, D Lytton. यहां पर आंसर क्या होगा दोस्तों? आंसर है ऑप्शन डी लॉर्ड लिटॉन जो थे, इनकी ये फॉरवर्ड पॉलिसी थी टुवर्ड्स अफगानिस्तान। ये एक पॉलिसी लेकर के आए थे लिटन, वाइसरॉय बने थे 1876 में, और इन्होंने एक पॉलिसी शुरू की थी, एक फॉरेन पॉलिसी जिसका नाम था प्राउड रिजर्व। तो अगर इस टाइप का कोई क्वेश्चन पूछ ले that which among the following viceroys in India introduced a foreign policy of proud reserve, तो वो लिटन थे। इसमें एम क्या था? इन्होंने कहा यार जो इंडिया के फ्रंटियर्स हैं, यानी कि इंडिया के जो बॉर्डर हैं, ठीक है, इंडिया के जो बॉर्डर हैं उन बॉर्डर्स को हमें सेफगार्ड करना है, ठीक है, साइन उन, उनको हमने प्रॉपर अपना वहां पर स्पेयर ऑफ इन्फ्लुएंस एस्टैब्लिश करना है ताकि कोई और आउटसाइड पावर थ्रेट ना बने ब्रिटिश रूल को इंडिया के अंदर। और इसी वजह से लिटन चाहते थे कि जी अफगानिस्तान के साथ अब हमारा जो रिलेशनशिप है वो एम्बिग्यूटी में नहीं रह सकता, हमको क्लियर फ्रंट लाइंस एस्टैब्लिश करनी पड़ेंगी, ठीक है। काफी एम्बिग्यूटी थी बॉर्डर के साथ अफगानिस्तान के, तो उसको क्लियर ये करना चाहते थे। और लॉर्ड लिटन के टाइम पर ही अगर आप देखोगे सेकंड अफगान वॉर भी लड़ा गया। लॉर्ड लिटन के टाइम पर बहुत कुछ हुआ, 1876-78 में फेमाइंस आए, मद्रास, बॉम्बे, मैसूर, हैदराबाद के पार्ट्स को इफेक्ट किया, central India, Punjab famine commission इनके अंडर अपॉइंट किया गया था रिचर्ड स्ट्राचन के अंडर।
रॉयल टाइटल्स एक्ट, ओके, जिसमें क्वीन विक्टोरिया ने कैसरे हिंद का या empress of, queen empress of India का टाइटल लिया। Vernacular act, press act pass किया गया, आर्म्स एक्ट पास किया गया। तो काफी, अ, ये एक लॉर्ड लिटन का जो वाइसरॉयशिप थी वो ऐसा वाइसरॉयशिप का पीरियड था जब इन्होंने काफी लोगों को नाराज किया, हिंदुस्तानी काफी नाराज हुए वाइसरॉय के डिसीजन से, क्योंकि ये vernacular press act, arms act सब, अ, को कंसीडर किया गया। स्पेशली जो मॉडर्न और एजुकेटेड क्लास थी उन्होंने इसको देखा as, uh, treating Indians inferior. Okay, next है जी फोर्थ क्वेश्चन। ये एक स्टेटमेंट है जो एनसीईआरटी के अंदर एज इट इज, पुराने वाली एनसीईआरटी के एज इट इज मिलेगी आपको अंदर। At a time when empires in Europe were crumbling before the might of Napoleon, Napoleon तंग कर रहा था उस टाइम पर, पूरे यूरोप में तहलका मचा रखा था। तो Napoleon, at the time when empires in Europe were crumbling before the might of Napoleon, which one of the following governor generals kept the British flag flying high in India? Basically Napoleon ने जब दहशत मचा रखी थी तब ये जो गवर्नर जनरल था ना एक, ये इंडिया के अंदर एक फॉरवर्ड पॉलिसी लेकर के चल रहा था, ठीक है, रूलिंग की पॉलिसी लेकर के चल रहा था। तो कौन था ये? Option A Warren Hastings, B Lord Cornwallis, C Lord Wellesley, D Lord Hastings. तो यहां पर आपका आंसर क्या है दोस्तों? Answer is option D Lord Hastings. देखो अगर किसी को थोड़ा सा हिस्ट्री का टाइमलाइन का आइडिया है ना, तो वो ये तीन ऑप्शन तो बड़े इजीली एलिमिनेट कर सकता था, ठीक है, बड़े इजीली एलिमिनेट हो जाते क्योंकि नेपोलियन का जो मेजर पीरियड था ना वो हेस्टिंग्स वाला पीरियड था। ओके, सो, uh, लॉर्ड हेस्टिंग्स 1813 से 1823 तक गवर्नर जनरल रहे। इन्होंने एक नई पॉलिसी लेकर के आए, पैरामाउंटेसी। पैरामाउंटेसी की पॉलिसी क्या थी? इन्होंने बोला कि देखो जी, जो कंपनी का जो क्लेम है, या उस समय कंपनी होती थी ना, ब्रिटिश कंपनी होती थी, ईस्ट इंडिया कंपनी होती थी, तो कंपनी का जो क्लेम है या कंपनी की जो पावर है वो बाकी के सारे इंडिया की जो स्टेट्स बनी हुई थी, जो राजे रजवाड़े बने हुए थे, उनसे सबसे सुप्रीम है, उनसे सबसे सुपीरियर है। और अपना इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करने के लिए कंपनी बिल्कुल जस्टिफाइड है अगर वो किसी इंडियन किंगडम के ऊपर कब्जा कर लेती है या उसको धमकाती है कि भाई हम तेरे पे कब्जा कर लेंगे, नहीं तो हमारी टर्म्स एंड कंडीशन मांग ले, क्योंकि हम सुप्रीम है, हम सुपीरियर है, हम पैरामाउंट है, ठीक है। तो ये पैरामाउंटेसी का कंसेप्ट जो आया था ये लॉर्ड वॉरेन, लॉर्ड हेस्टिंग्स लेकर के आए थे, not Warren Hastings, Lord Hastings. ये भी याद रखना है कि ये जो पॉलिसी ऑफ पैरामाउंटेसी की, अ, इनिशिएट की थी ये लॉर्ड हेस्टिंग्स ने इनिशिएट की थी। ओके, और इससे आप देखोगे इसके बाद 1813 में लॉर्ड हेस्टिंग्स के आने के बाद फिर ये पॉलिसी पूरा टाइम चली है ब्रिटिश में, जब तक फाइनली पूरे इंडिया को इन्होंने एनेक्स नहीं कर लिया, रिवोल्ट ऑफ 1857 तक स्पेशली।
लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस लेक्चर का, which one of the following statement is not correct. Number 1, Neel Darpan was a play based on exploitation of the indigo farmers. Okay. Option number 2, the author of the play Ghasiram Kotwal is Vijay Tendulkar. Okay. Option A 1 only, B 2 only, C both of the above, D none of the above. आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट नॉट करेक्ट है। So the right answer in this case guys is option D, क्योंकि ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं और आपसे पूछा गया है which one of the following is not correct, तो none of the above options is correct. Okay, तीनों ऑप्शंस नहीं है तो आंसर डी हो जाएगा। तो जी देखो, नील दर्पण बेसिकली दीन बंधु जी ने लिखी थी, it was written by Deen Bandhu, and ये बंगाल की एक कंडीशन के ऊपर बेस्ड एक प्ले था, क्योंकि ब्रिटिशर्स बंगाल फार्मर्स को फोर्स कर रहे थे इंडिगो ग्रो करने के लिए लैंड पे, और अल्टीमेटली फिर वर्कर्स ने एक यूनियन फॉर्म किया और रिवोल्ट कर दिया against the forced obligation to grow indigo. उसी सारी सिचुएशन को ये नील दर्पण प्ले जो है दीन बंधु का वो रिप्रेजेंट करता है। उसके बाद जी ट्वेंटियथ सेंचुरी के अंदर ड्रामा की ग्रोथ काफी ज्यादा हुई इंडिया के अंदर, ड्रामेटिकल प्लेस की, जो सोशल इश्यूज को बेसिकली रिप्रेजेंट करते थे, जिनमें कुछ इंपॉर्टेंट प्लेस थे विजय तेंदुलकर का घसीराम कोतवाल, गिरीश कर्नाड का तुगलक, मोहन राकेश का आधे अधूरे एंड महेश दत्तानी का फाइनल सोल्यूशन। ये एज इट इज एनसीईआरटी के अंदर मेंशन्ड है, ठीक है, इसीलिए इनको यहां पर मैंने डाला है। थोड़ा सा अगर दिमाग में रख लेंगे तो बेटर रहेगा। With this we come to the end of these 5 questions guys, a quick 5 questions, and मिलेंगे इसी तरीके से नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, कोई भी दिक्कत हो कांटेक्ट कीजिए, व्हाट्सएप, मेल, टेलीग्राम, कमेंट, जो आपको अच्छा लगे वो करें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care and bye.